हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, अगेन एक ज़बरदस्त न्यूज़ आज के दिन हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली एंड वो है कोविड से ही रिलेटेड। यस दोस्तों, कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है उसके रिलेटेड तो हम लोगों ने ऑलरेडी कल भी न्यूज़ देख ली थी जो कि थी फाइजर से रिलेटेड। आप सभी लोगों को पता है, मतलब दो दिन से हम लोग लगातार यहाँ पे देख ही रहे हैं। बट दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कि अगर वैक्सीन की अगर हम लोग बात करें तो वैक्सीन मतलब उसके साथ और भी बिजनेसेस है जो कि इसके साथ जुड़ने वाले हैं। मतलब सिर्फ वैक्सीन बनाने से काम नहीं करे चलेगा, मतलब उस वैक्सीन को अगर प्रोटेक्ट करना है तो उसके लिए उस टाइप का रिक्वायर्ड टेम्परेचर भी लगता है। आप सभी लोगों ने सुना होगा कुछ वैक्सीन माइनस टेन डिग्रीज, कुछ माइनस थर्टी, कुछ माइनस फोर्टी, तो कुछ माइनस सेवेंटी डिग्रीज तक की रिक्वायरमेंट लगती है। सो ऑब्वियसली दोस्तों, यहाँ पे इंडियन GROVERNMENT की ओर से एक कंपनी को बहुत बड़ा ऑर्डर मिल चुका है एंड हम लोग ज़रूर कह सकते हैं वो ऑर्डर है स्टोरेज से रिलेटेड। मतलब वैक्सीन लाने से पहले स्टोरेज तो होना चाहिए, वरना वैक्सीन लाके कल अगर स्टोरेज ही नहीं रहेगा तो वो वैक्सीन रहेगी कैसे, मतलब उसका जो पावर रहेगा वो चला जाएगा, इफेक्टिवनेस। सो यही बात हम लोगों को यहाँ पे देखनी है कि कौन से कंपनी को एक ज़बरदस्त ऑर्डर मिल चुका है एंड आगे यहाँ पे क्या अपॉर्चुनिटी रह सकती है इस कंपनी से रिलेटेड। तो चलिए दोस्तों, फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा आज के दिन आप लोगों ने देखा होगा तीन वीडियोस अपलोड कर दिए। जो लोग बार बार पूछ रहे सर HDFC BANK के ऊपर वीडियो बनाए, दोस्तों मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ HDFC BANK के ऊपर वीडियो, बहुत ही जल्दी बना चुका हूँ, सवा चार साढ़े चार बजे के आसपास। सो सारे वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, जरूर आप लोग वहाँ पे देख सकते हो। Along with this video also, जहाँ पे आप देख सकते हैं आठ रुपये के share में PROMOTER ने खुद यहाँ पे माल खरीदा एंड अगर हमारी बात करें तो दो सौ परसेंट के रिटर्न्स हम लोग ऑलरेडी यहाँ पे कमा चुके हैं। सो ये वीडियो भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड जैसे मैंने कहा कि वैक्सीन के साथ साथ उसका स्टोरेज भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों, वो स्टोरेज के लिए आप सभी लोगों को पता है कोल्ड एनवायरनमेंट चाहिए, राइट। माइनस डिग्री बोलिए, मतलब आप लोग अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कोल्ड एनवायरनमेंट की ज़रूरत है। एंड BLUE STAR दोस्तों, यस आप लोगों ने सुना होगा BLUE STAR के एसी, यस दोस्तों, इस कंपनी को यहाँ पे बड़ा ऑर्डर मिल चुका है। एंड अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे, मतलब ड्यूरिंग द मार्केट यहाँ पे बारह बजने के बाद तक ये तो कंपनी नीचे ही जा रही थी, अपने प्रीवियस क्लोज से भी नीचे। एंड then suddenly एक ऐसी न्यूज़ आ गई जो कि कंपनी के मतलब बोलते ना दिन ही बदल गए। तो ऐसा हो गया दोस्तों, सीधा पाँच परसेंट की जंप आप लोगों को अभी देखने को मिल रहा है कि ऐसा लगेगा कि ठीक है पाँच परसेंट, बट ऐसा नहीं है। आप चार्ट पैटर्न देखोगे तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कंपनी लगभग सेवन सिक्सटी तक लो गया था एंड इस न्यूज़ के चलते एट फिफ्टी फोर तक हाई तक गई थी ये कंपनी। सो ये बात होती है दोस्तों कि अगर मतलब है ना कि आप लोगों की थिंकिंग कैपेसिटी ज़बरदस्त होनी चाहिए Stock Market में कि कहाँ तक सही जा सकते हैं हम लोग। सो यही बात आज हम लोगों को BLUE STAR में भी देखने को मिल चुकी है। अगर हम इसके कॉम्पिटिटर्स देखते हैं जैसे कि वोल्टास है, हिताची है, राइट, तो उस कंपनी में हम लोगों को अभी तक अच्छी रैली देखने को नहीं मिल रही। मतलब ये फिलहाल का जो ऑर्डर है वो सिर्फ और सिर्फ BLUE STAR की ओर हम लोग को जाते हुए देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों, यहाँ पे ऑर्डर की साइज जैसे मैंने आपको बताया कि दो सौ Crore, क्या दो सौ Crore इतनी ही है? तो फिलहाल प्राइमा फेसी एविडेंस आप लोग बोल सकते हैं टू हंड्रेड Crore हो सकता है, बट BLUE STAR के जो बड़े ऑफिशियल्स हैं उन्होंने ये भी कहा है कि ये ऑर्डर हज़ार Crore तक भी जा सकती है, बट ये डिपेंड करता है क्योंकि सरकार की रिक्वायरमेंट क्या है उसके हिसाब से। अगर सरकार बोलती है कि हम लोगों को माइनस फोर्टी या फिर माइनस सेवेंटी डिग्री तक स्टोरेज वाले चीज़ें चाहिए, बनाने वाले, स्टोर करने वाली चीज़ें, तो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि उसके लिए जो कॉस्ट आएगा वो बहुत ज़्यादा महंगा रहेगा। एंड माइनस सेवेंटी क्यों आप सभी लोगों को पता है, क्योंकि फाइजर की वैक्सीन माइनस सेवेंटी डिग्री तक हम लोगों को मतलब उसका जो इफेक्टिवनेस रखना है तो उतना रिक्वायरमेंट है। सो, जितना रिक्वायरमेंट रहेगा उसके हिसाब से यहाँ पे ऑर्डर्स चेंज हो सकते हैं, बट फिलहाल हम लोग कह सकते हैं 200 करोड़ के आसपास हम लोग को ये ऑर्डर मिल सकते हैं, या फिर हम लोग कह सकते हैं कि जैन से लेके मार्च तक यहाँ पे हम लोग को और भी ऑर्डर्स यहाँ पे आते हुए देखने को भी मिल सकते हैं। सो दोस्तों BLUE STAR की अगर हम लोग बात करें, आप देख सकते हैं बहुत ही गजब की न्यूज़ हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली है। सो, जितने भी कोविड से रिलेटेड, वैक्सीन से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें कंपनीज है, देखिए फार्मा कंपनीज तो हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया था, जैसे कि फाइजर है, एस्ट्राजेनेका है, डॉक्टर रेडीज है, उसके ऊपर हम लोग सोच सकते थे। बट अभी आप देख सकते हैं कि स्टोरेज के मामले में भी आप चाहो तो बाकी कंपनीज इसके कॉम्पिटिटर्स के ऊपर भी नज़र रख सकते हो। उसी के साथ साथ आप लोगों ने देखा होगा कि कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना कौन सी ऐसी एयरलाइंस है जिन्होंने ये बोल दिया, ऐसी ऑफर निकाल ली है कि अगर आपको वैक्सीन लगाना है जहाँ पे विदेश में आ रही है तो हम लोग यहाँ से आप लोगों को लेके जाएंगे, वैक्सीन लगवा के वापस लेके आ जाएंगे। सो इस तरीके के ऑफर्स भी यहाँ पे आ चुके हैं। कुछ यहाँ पे एयरलाइन से उन्होंने ये भी कह दिया है कि हम लोग यहाँ पे वैक्सीन का ट्रांसपोर्टेशन के लिए COLD STORAGE चाहिए तो उसकी भी रिक्वायरमेंट हम लोग फुलफिल करेंगे। सो दोस्तों इस तरीके की अगर आप लोग बिजनेस की रिक्वायरमेंट को समझ सकोगे तो कौन से अ-, अगले ऐसे स्टॉक हो सकते हैं, तो आप सोच के ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हम लोगों को भी यहाँ पे अंदाज़ा आ सकता है। सो BLUE STAR की बात करें तो एक बार हम लोग काम कर लेते हैं, मैक्सिमम इसके जो हमारे सेवन पैरामीटर्स है उसके हिसाब से चलना पसंद करेंगे। देख सकते हैं कि चार्ट पैटर्न तो ऊपर है बट स्टॉक बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल है, मतलब आप देख सकते हैं अप डाउन्स देख लेना, बहुत ही मतलब बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल है। सो जो इन लोगों को रिस्क लेना पसंद है उनके हिसाब से ये कंपनी बिल्कुल ठीक है। जो लोग रिस्क अवर्स है, रिस्क लेना पसंद नहीं करते, उन्होंने थोड़ा सा विचार ज़रूर करना चाहिए। सो 810 वाला ये स्टॉक है। अगर हम लोग इसके 52 वीक हाई की बात करें, सो एक बार मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, 52 वीक हाई जैन में ही इसने लगाया था 887, नाउ 810। सो 52 वीक हाई के ही करीब जाते हुए देखने को मिल रही है। आज के दिन की बात करें तो 21% के आसपास डिलीवरीज है एंड वो भी इस न्यूज़ के चलते हम लोग को देखने को मिल चुकी है, हम लोग ऐसा बोल सकते हैं। कंपनी पहले अगर हम लोग देखेंगे तो क्वार्टरली वाइज लॉस में थी, जो कि सितंबर में प्रॉफिट में आती हुई देखने को मिल चुकी है। उसी के साथ साथ कॉर्पोरेट एक्शंस देखोगे कंपनी के तो वो भी अंदाज़ा दे सकते हैं आप लोगों को। 2020 में, 2019 में कंपनी 10 रुपये का डिविडेंड, 10 रुपये का डिविडेंड, मतलब 10 रुपये के आसपास का डिविडेंड ये कंपनी आप लोगों को देती रहती है। उसी के साथ साथ थोड़ा सा हम लोग और आगे जाएंगे, कंपनी की बैलेंस शीट के ऊपर थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं। सबसे पहले रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के पास 830 करोड़ के रिजर्व्स है। क्या कर्जा है कंपनी के ऊपर? यस, पहले कंपनी के ऊपर लॉन्ग टर्म का कर्जा नहीं था, अभी 41-42 करोड़ का कर्जा देखने को मिल रहा है। शॉर्ट टर्म का कर्जा कंपनी के ऊपर लगभग 450 करोड़ का कर्जा है, हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं। उसी के साथ साथ कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात करें तो 225 करोड़ की कैश यहाँ पे हम लोग को कंपनी के पास देखने को मिल रही है। सो बैलेंस शीट ठीक ठाक है, बहुत ही सुपर है ऐसा हम लोग यहाँ पे नहीं बोल सकते। देन शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर 38-39% की होल्डिंग है, कोई भी शेयर गिरवी नहीं है।
फॉरेन इन्वेस्टर देखा जाए तो लगभग साढ़े आठ परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग है। डीआईएस का ये बहुत ही ज़्यादा चहेता शेयर नज़र आ रहा है, छब्बीस परसेंट की होल्डिंग है। सो कौन से डीआईएस ने इस कंपनी में निवेश किया है वो देख लेते हैं। डीआईएस में आप देख सकते हो दोस्तों ये तीन कैटेगरीज रहती है, या फिर अदर भी आप बोल सकते हो। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, इंश्योरेंस भी नहीं है। म्यूचुअल फंड का ये फेवरेट स्टॉक है, आप देख सकते हैं इक्कीस से बीस परसेंट की होल्डिंग म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे करके रखी हुई है। सो बहुत ही चहेता शेयर हम लोग को म्यूचुअल फंड की ओर से यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों BLUE STAR इस कंपनी की अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हैं इसके पीयर कॉम्पिटिटर्स, सो ये भी देख सकते हैं BLUE STAR वोल्टास है, अंबर एंटरप्राइजेस है, जॉनसन की अगर हम लोग बात करें तो हिताची जो कंपनी मैंने आपको बोली वही है। तो ये सारे कंपनीज हम लोग को इसी को कॉम्पिटिटर देखने को मिल रहे हैं, तो इनके ऊपर भी दोस्तों आप लोगों ने यहाँ पे नज़र रखनी चाहिए। सो वोल्टास कौन सी कंपनी है? सो वोल्टास टाटा की कंपनी है। अंबर एंटरप्राइज देखा जाए तो ये भी स्वदेशी आत्मनिर्भर भारत वाली ही कंपनी है। सो इन कंपनीज के ऊपर आप लोगों का बहुत ही मतलब कड़ी नज़र रहनी चाहिए कि यहाँ पे कोई हलचल तो नहीं है, यहाँ पे कोई सरकार की ओर से कोई इनको तो ऑर्डर नहीं मिल रहा है, तो इसी से रिलेटेड आप लोगों ने फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। उसी के साथ साथ कंपनी के बारे में अगर हम लोगों को और यहाँ पे जानना है तो वो भी एक चेक कर लेते हैं। बोनस के बारे में कुछ कंपनी का डिटेल है, सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी के बारे में बोनस का डिटेल यहाँ पे है। वन इस टू वन का ratio one is to one, three is to five, three is to five. बहुत ही पुराने समय से कंपनी बोनस दे रही है, nineteen ninety five, nineteen seventy nine, so तभी की ये बातें हैं, उससे बाद में हम लोग को कोई भी बोनस वाली चीज़ें देखने को नहीं मिली। स्प्लिट की बात करें तो आप देख सकते हैं दो हज़ार छह में कंपनी एक बार स्प्लिट यहाँ पे हो चुकी थी। एंड कंपनी की रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो आप देख सकते हैं नेट प्रॉफिट पहले माइनस में था, अभी हम लोग को प्रॉफिट में होते हुए कंपनी देखने को मिल चुकी है। सो ज़रूर आप लोग इस कंपनी के ऊपर नज़र रख सकते हो। अगर परफॉर्मेंस वाइज यहाँ पे बात करें सो एक बात ज़रूर कह सकते हैं, रिस्की कंपनी ज़रूर नज़र आती है। रिस्की मतलब हाईली वॉलेटाइल है, राइट। कंपनी की बैलेंस शीट भी देखा जाए तो ओके ओके हम लोग इतना भी नहीं बोल सकते कि सुपर्ब है करके, राइट। एंड उसी के साथ साथ कंपनी लॉस में थी, अभी प्रॉफिट में। अभी इस ऑर्डर के चलते हम लोग कह सकते हैं कि कंपनी को जितने बड़े ऑर्डर्स मिलेंगे, हम लोग ज़रूर बोल सकते हैं कि कंपनी के जो फंडामेंटल्स है, टेक्निकल से हम लोग को और भी स्ट्रांग होते हुए देखने को मिल सकते हैं। सो ज़रूर आप लोगों ने इस कंपनी के ऊपर यहाँ पे नज़र रखनी चाहिए। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये न्यूज़ पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।